नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज के इस वीडियो में हम सदिश बीजगणित के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे। वो प्रश्न जो पिछले वर्षों में राज्य बोर्ड में आ चुके हैं, उन प्रश्नों को हम यहाँ पे हल करेंगे। जिसमें पहला प्रश्न इस प्रकार से है, यदि सदिश a बराबर two i minus three j plus k और सदिश b बराबर three i minus j plus three k हो तो a डॉट b का मान ज्ञात कीजिए। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे दो सदिश दिए गए हैं a और b, और उन दोनों का अदिश गुणनफल पूछा गया है। A डॉट बी का मान निकालना है मतलब इन दोनों का अदिश गुणनफल निकालना है, राइट। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं a डॉट बी बराबर सदिश a है two i minus three j plus k और सदिश b है three i minus j plus three k. इन दोनों का आप अदिश गुणनफल करेंगे तो आप जानते हैं कि i का अदिश गुणन i के साथ करेंगे तो वो एक होगा, और अगर i का अदिश गुणन आप j या फिर i का अदिश गुणन आप k के साथ करेंगे तो वो क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। इसी प्रकार से j का j के साथ करेंगे तो एक होता है, और j का किसी अन्य दो के साथ करेंगे तो वो जीरो होगा, और k का k के साथ आप अदिश गुणन करेंगे तो वो एक होगा, बाकी सबके साथ जीरो होगा, जानते हैं ना। तो जब हम इन दोनों का अदिश गुणनफल करेंगे तो आप देख रहे हैं ये है i का पद, i वाले को i वाले के साथ करेंगे तो ये होगा टू इंटू थ्री सिक्स और ये i डॉट i।
फिर i को अगर आप j के साथ करेंगे तो plus minus minus two one are two और ये होगा i डॉट j। और आपको अभी बताया कि i और j का जो अदिश गुणनफल होगा वो क्या हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम जब भी किसी i का j या k के साथ करेंगे उसको सीधा ज़ीरो लिख सकते हैं। जब आप i का k के साथ करेंगे तो थ्री टू ज़ा सिक्स और यहाँ पे i डॉट k क्या हो जाएगा? ज़ीरो। फिर j वाला पद लेंगे तो minus plus minus three three ज़ा नाइन और j को i के साथ आप गुणा कर रहे हैं तो हो गया zero. Minus minus plus three one ज़ा थ्री और j को आप j के साथ गुणा करेंगे तो ये आएगा एक। Minus plus minus three three ज़ा नाइन और j को आप k के साथ गुणा करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा। अब हम k वाला लेंगे तो k वाले में वन थ्री ज़ा थ्री और k डॉट आई कितना हो जाएगा? ज़ीरो। फिर k को j के साथ करेंगे तो ये भी ज़ीरो होगा और फिर k को हम k के साथ करेंगे तो ये वन होगा, three into k dot k। तो हमें ये सारा काम करने की ज़रूरत ही नहीं थी, ये स्टेप बिल्कुल एक्स्ट्रा है। आप क्या करेंगे, जब भी अदिश गुणनफल करने के लिए दिया जाएगा आप सिर्फ़ आई वाले को आई वाले के साथ कर देंगे, जे को जे के साथ और के को के के साथ, और कुछ लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें जो उत्तर मिलेगा वो क्या मिलेगा, आई को आई वाले के साथ करेंगे मतलब आपको एक ये वाला पद मिलेगा, जे को जे के साथ करके ये वाला पद मिलेगा और के को के के साथ करके ये वाला पद मिलेगा। ये तीन पद आपको मिलेंगे। इधर से आपका उत्तर आएगा छह, इससे आएगा प्लस तीन और इससे भी आएगा प्लस तीन। तो इन दोनों का अदिश गुणनफल आपको मिला बारह के बराबर, राइट। ये सब करने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये भी ज़ीरो हो गया, ये भी ज़ीरो है, ये भी ज़ीरो है, ज़ीरो, सब ये ज़ीरो हो जाएँगे, तो इन सबको करने की ज़रूरत ही नहीं है। हमें सिर्फ़ ये वाले तीन पद चाहिए, आई को आई के साथ करके, जे को जे के साथ करके और के को के के साथ करके, ठीक है। सदिश i minus two j plus three k और three i minus two j plus k के बीच का कोण ज्ञात कीजिए। यहाँ पे आपको दो सदिश दिए गए हैं और इन दोनों के बीच का कोण निकालना है। आपने एक सूत्र पढ़ा है, बिल्कुल अच्छे से आपको याद आ रहा होगा, कॉस थीटा बराबर सदिश ए डॉट सदिश बी अपॉन ए का परिमाण गुना बी का परिमाण। ये वाला सूत्र पढ़ा है आपने। इसी सूत्र की मदद से आप निकालेंगे किसी भी दिए गए दो सदिशों के बीच का कोण, ठीक है। यहाँ पे मान लेते हैं कि सदिश ए जो है वो क्या है, i minus two j plus three k और सदिश b होगा three i minus two j plus k। एक सदिश को हमने सदिश a बोल दिया और दूसरे सदिश को सदिश b। अब कॉस थीटा का मान क्या आएगा यहाँ से, a डॉट बी मतलब इन दोनों का अदिश गुणनफल i minus two j plus three k dot three i minus two j plus k upon, अब हमें यहाँ पे ए का परिमाण चाहिए तो ए का परिमाण क्या आएगा? एक का वर्ग एक प्लस माइनस दो का वर्ग चार प्लस तीन का वर्ग नौ। और इसका परिमाण तीन का वर्ग नौ माइनस दो का वर्ग चार और एक का वर्ग एक। ऐसे ही आएगा। इसको और हल करने पर आपको क्या मिलेगा? इन दोनों का सबसे पहले आप मुझे अदिश गुणनफल बताइए। इन दोनों का अदिश गुणनफल क्या आएगा? थ्री वन सा थ्री, फिर जे वाले को जे वाले के साथ करेंगे माइनस माइनस होगा प्लस टू टू सा फोर। के को के के साथ करेंगे तो plus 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 three one सा थ्री अपॉन रूट, ये हो जाएगा चौदह और ये भी हो जाएगा नौ चार तेरह और एक चौदह। ठीक है, इसको और हल कर सकते हैं तो करके बताइए कॉस थीटा का मान कितना आ जाएगा? ये हो जाएगा चार और तीन सात और तीन दस अपॉन चौदह, इसको आप लिख सकते हैं पांच बटा सात। तो इधर से आपको थीटा का मान क्या मिला? कॉस इनवर्स पांच बटा सात। और हमसे क्या पूछा गया था? हमसे इनके बीच का कोण ही तो पूछा था, दो सदिशों के बीच का कोण। आप समझ गए थे कि अगर हमें दो सदिशों के बीच का कोण पूछा है तो वो दो सदिशों का आप अदिश गुणनफल करके उनके परिमाण के गुणनफल से उनका भाग कर देंगे तो यहाँ से कॉस थीटा का मान मिल जाएगा। यही सब आपने यहाँ पे किया और उससे आपने थीटा का मान निकाल लिया। ठीक है, सदिश two i minus j plus k तथा three i plus four j plus k पर लंब इकाई सदिश ज्ञात कीजिए। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हमें दो सदिश दिए हैं, हम इनको नाम दे सकते हैं, ये हो सकता है सदिश ए और ये हो जाएगा सदिश बी। हमें इन दोनों पर लंब इकाई सदिश ज्ञात करना है। आप जानते हैं कि यदि हमें कोई एक सदिश ए इस प्रकार से दिया जाता है और दूसरा कोई सदिश बी इस प्रकार से होगा और हम इनकी सदिश गुणनफल करवाते हैं, एक ही बी के साथ सदिश गुणनफल करवाने का मतलब ये होता है कि आपने अपनी हथेली ए की तरफ रखी है और अपनी उंगलियां बी की ओर मोड़ी है, तो आपका अंगूठा जिस ओर जाता है वो होता है इन दोनों का सदिश गुणनफल और वो इन दोनों के लंबवत होता है, राइट। तो यहाँ क्या कहा है कि लंब इकाई सदिश ज्ञात करना है। लंब इकाई सदिश में आप अभी इकाई शब्द को छोड़ दीजिए, तो यहाँ पे हमें क्या जानना है, हमें यहाँ पे लंब सदिश निकालना है। लंब सदिश निकालना है मतलब दिए गए दोनों सदिशों का सदिश गुणनफल करना है, राइट। तो देखिए यहाँ पे कितनी अच्छी भाषा का प्रयोग किया है। यहाँ पे ये, ये भी कह सकते थे कि दोनों सदिशों का सदिश गुणनफल ज्ञात कीजिए, लेकिन ऐसा ना कह के प्रश्न में कहा है कि लंब सदिश ज्ञात कीजिए, तो लंब सदिश का मतलब यही होता है कि सदिशों का सदिश गुणनफल ज्ञात करना है। अब हम आते हैं इकाई सदिश पर। आप जानते हैं कि किसी भी सदिश को उसके परिमाण से अगर हम भाग कर दें तो हमें उसका इकाई सदिश मिल जाता है। तो लंब इकाई सदिश का मतलब ये है कि जो आप यहाँ पे लंब सदिश निकालेंगे, लंब सदिश कौन सा होगा, ए क्रॉस बी।
इस लंब सदिश को इसके परिमाण से हम भाग कर देंगे तो हमें लंब इकाई सदिश मिल जाएगा, राइट? तो बताइए हम यहाँ पे सबसे पहला काम क्या करेंगे? आप लिख सकते हैं कि लंब इकाई सदिश बराबर, हम यहाँ पे जब लंब इकाई सदिश निकालेंगे तो इसका मतलब आपको सदिश ए और सदिश बी का सदिश गुणनफल करना होगा और इसको भाग करना होगा इसी के परिमाण से, राइट? तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, इनका सदिश गुणनफल निकालना। तो यहाँ पे इसका सदिश गुणनफल होगा, पहली पंक्ति में हम लिखेंगे आई जे के, दूसरी पंक्ति में ए के अवयव वो हो जाएंगे टू माइनस वन और प्लस वन, और तीसरी पंक्ति में बी के अवयव आएंगे थ्री फोर और वन। अब इस सारणिक का प्रसार करके आपको इन दोनों सदिशों का सदिश गुणनफल मिल जाएगा। इसका प्रसार करेंगे, ये होगा i minus one into one minus one minus four into one four minus j two into one two minus three into one three plus k two into four eight minus three into minus one minus three, तो ये हो जाएगा प्लस थ्री। इसको थोड़ा और हल करते हैं तो ये होगा minus five i minus one minus minus plus, ये हो जाएगा छः, आठ होते हैं ग्यारह, तो ये हो जाएगा इलेवन के। अभी क्या है हमारे पास, अभी ए क्रॉस बी का मान आया है, मतलब इनका सदिश गुणनफल आया है। अब हम निकालेंगे इसका परिमाण, तो इसका परिमाण बराबर होगा माइनस पांच का वर्ग पच्चीस प्लस एक का वर्ग एक प्लस ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस बराबर पच्चीस और एक छब्बीस, छब्बीस प्लस एक सौ इक्कीस कितना होगा वन फोर्टी सेवन, तो ये हो जाएगा रूट वन फोर्टी सेवन। अब हम यहाँ पे इसका इकाई सदिश देते हैं, तो इसका इकाई सदिश क्या आएगा, इनका सदिश गुणनफल था minus five i plus j plus eleven k upon इसका जो परिमाण आया है रूट वन फोर्टी सेवन आया है। आप अपना उत्तर यहाँ भी छोड़ सकते हैं और इसको इस रूप में भी लिख सकते हैं minus five upon root one forty seven i plus one upon root one forty seven j plus eleven upon root one forty seven k. ये आया हमारा लंब इकाई सदिश। एक समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी संलग्न भुजाएं सदिश a बराबर i minus two j plus two k और सदिश b बराबर two i minus six j plus three k द्वारा निर्धारित है। यहाँ पे आपको एक समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना है और उसके संलग्न भुजाओं के वेक्टर दे रखे हैं, सदिश दे रखे हैं, राइट। आप जानते हैं कि कोई भी समांतर चतुर्भुज के अगर आपको ये वाले संलग्न सदिश दे रखे हैं तो इसका क्षेत्रफल आप कैसे निकाल पाओगे?
अगर ये सदिश A है और ये सदिश B है तो इसका जो क्षेत्रफल होगा वो A और B के सदिश गुणनफल के परिमाण के बराबर होगा, ठीक है? तो यहाँ पे बेसिकली हमें क्या करना है, दोनों सदिशों का सदिश गुणनफल करके उसका परिमाण निकालना है, राइट? तो आप कह सकते हैं समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर ये होगा दिए गए दोनों सदिशों का सदिश गुणनफल का परिमाण, राइट? तो पहला काम हमें क्या करना होगा, ए और बी का सदिश गुणनफल निकालना होगा। और ए और बी का सदिश गुणनफल कैसे आएगा, आपको यहाँ पे सारणिक हल करनी होगी, जिसकी पहली पंक्ति होगी आई जे के, दूसरी पंक्ति में सदिश ए के अवयव आएंगे वन माइनस टू और प्लस टू, और तीसरी पंक्ति में सदिश बी के अवयव आएंगे टू माइनस सिक्स और थ्री। इस सारणिक को हल करके आपको इनका सदिश गुणनफल मिलेगा। ये हल आएगा इसका I minus two into three minus six minus six into two minus twelve, जो कि हो जाएगा प्लस ट्वेल्व। फिर माइनस जे, ये हो जाएगा one into three three minus two two ज़ा फोर प्लस के, ये होगा minus six minus two two ज़ा फोर माइनस का फोर, ये हो जाएगा प्लस फोर। इसे आप लिख सकते हैं six I minus minus plus J minus two K. अभी हमारे पास ये ए और बी का सदिश गुणनफल आया है और इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें इसका परिमाण निकालना होगा। तो ए और बी के सदिश गुणनफल का परिमाण किसके बराबर आएगा, छह का वर्ग छत्तीस प्लस एक का वर्ग एक प्लस माइनस दो का वर्ग चार, छत्तीस प्लस चार चालीस और एक इकतालीस, ये आएगा रूट इकतालीस वर्ग इकाई। तो इसका मतलब ऐसा समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल जिसके संलग्न भुजाएं इन दो सदिशों द्वारा निर्धारित थे, उसका क्षेत्रफल कितना आया, रूट इकतालीस वर्ग इकाई, ठीक है। दर्शाइए कि बिंदु P, Q और R संरेख है। आप जानते हैं कि यदि हमें कोई तीन बिंदु दे रखे हैं P, Q और R, उनको संरेख सिद्ध करने के लिए आपको क्या करना होगा, पहले सदिश PQ का परिमाण चाहिए आपको, फिर सदिश QR का परिमाण चाहिए और फिर सदिश PR का परिमाण चाहिए। अगर इन दोनों के परिमाणों का योग इस PR के परिमाण के बराबर आता है तो पहले हम निकालेंगे सदिश PQ का परिमाण। सदिश PQ का परिमाण निकालने के लिए हमें पहले सदिश PQ की जरूरत पड़ेगी। सदिश PQ किसके बराबर आएगा, सदिश PQ आएगा वन माइनस माइनस टू मतलब कि one plus two i plus two minus three j plus three minus five k. ऐसे ही लिखते हैं किसी सदिश को। तो ये हो जाएगा three i minus j minus two k. ये हमारे पास सदिश PQ का मान आया। अब हम निकालेंगे सदिश QR का मान। सदिश QR का मान क्या आएगा? सदिश QR होगा seven minus one i plus, यहाँ पे j वाली टर्म नहीं है तो जीरो लेंगे, zero minus two j plus minus one minus three k बराबर ये हो जाएगा six i minus two j minus four k. अभी हमें PQ और QR का मान मिला है। अब हम PR का मान निकालेंगे। तो सदिश PR का मान हमें मिलेगा सेवन माइनस माइनस टू मतलब seven plus two i plus, यहाँ पे j नहीं है तो जीरो लेंगे, ये हो जाएगा zero minus three j plus minus one minus five k. इसको हल करने पर हमें मिलेगा nine i minus three j minus six k. ठीक है, अब क्या करना है, इन तीनों बिंदुओं को संरेख सिद्ध करना है। इसका मतलब हमें इनके परिमाण चाहिए। तो सबसे पहले हम निकालते हैं PQ का परिमाण। PQ का परिमाण बराबर तीन का वर्ग नौ प्लस माइनस वन का वर्ग प्लस वन और माइनस टू का वर्ग प्लस चार, ये हो जाएगा नौ और एक दस और चार चौदह, रूट चौदह। अब हम निकालेंगे QR का परिमाण। तो QR का परिमाण आएगा रूट छह का वर्ग छत्तीस माइनस दो का वर्ग चार और चार का वर्ग सोलह, ये हो जाएगा रूट छप्पन। और PR का परिमाण हम लिख सकते हैं नौ का वर्ग इक्यासी, तीन माइनस तीन का वर्ग नौ और माइनस छह का वर्ग छत्तीस, ये हो जाएगा रूट एक सौ छब्बीस। अब इसको हम थोड़ा और सरल करके अगर लिखें तो रूट छप्पन को हम लिख सकते हैं दो रूट चौदह और रूट एक सौ छब्बीस को हम लिख सकते हैं तीन रूट चौदह। ठीक है, अब आपको ये देखना है क्या इन दोनों का योग इसके बराबर आ रहा है। तो आप देखेंगे कि PQ का परिमाण प्लस QR का परिमाण बराबर आएगा PR के परिमाण के। आप चेक कर लीजिए, रूट चौदह प्लस दो रूट चौदह बराबर आएगा तीन रूट चौदह के, है ना? तो इससे हमें पता चल रहा है कि इन दोनों के परिमाणों का योग इसके परिमाण के बराबर आ रहा है। तो आप क्या कहेंगे? अतः बिंदु P, Q और R कैसे हैं? संरेख है। हमने पहले ही पता कर लिया था ना कि अगर किन्हीं दो के परिमाणों का योग किसी तीसरे के बराबर आएगा तो ये तीनों कैसे होंगे? संरेख होंगे, राइट? सदिश a बराबर two i plus three j plus four k तथा सदिश b बराबर i plus j plus two k में से प्रत्येक के लंबवत मात्रक सदिश ज्ञात कीजिए। यहाँ पे आपको दो सदिश दिए हैं और इनके लंबवत आपको मात्रक सदिश निकालना है। आप जानते हैं कि अगर आपको कोई दो सदिश दिए हैं, ये है सदिश a और ये है सदिश b, और अगर आप इन दोनों का सदिश गुणनफल करते हैं तो इनके सदिश गुणनफल से मिलने वाला जो ये सदिश होगा, ये इन दोनों सदिशों के कैसा होगा? लंबवत होगा। ठीक है, ये कोई लंबवत सदिश आपको मिलता है। तो इसके लंबवत सदिश निकालने के लिए हमें क्या करना होगा? A और B का सदिश गुणनफल करना होगा और उसका मात्रक सदिश कैसे आएगा? आप जानते हैं कि अगर कोई सदिश आपके पास है तो उसको उसके परिमाण से भाग करके आपको उस सदिश का मात्रक सदिश मिल जाता है। इसका मतलब आपको A और B का सदिश गुणनफल करके उसके परिमाण से भाग करना होगा तो आपको क्या मिलेगा? इसका लंबवत मात्रक सदिश मिलेगा, राइट? तो यहाँ हम मेंशन भी कर सकते हैं लंबवत मात्रक सदिश बराबर क्या करना होगा हमें? सदिश A और सदिश B का सदिश गुणनफल करना होगा और फिर इसको भाग करना होगा इसी के परिमाण से, किसके? सदिश A और सदिश B के सदिश गुणनफल के। ठीक है, तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे? A और B का सदिश गुणनफल ज्ञात करेंगे। तो A क्रॉस B कितना आएगा? A क्रॉस B बराबर सबसे पहली पंक्ति में तो आएगा I J K, दूसरी पंक्ति में हम सदिश A के अवयव लिखेंगे टू थ्री फोर और तीसरी पंक्ति में सदिश B के अवयव रखेंगे वन वन टू। अब आप इनकी सारणी का प्रसार करेंगे, वो होगा आई थ्री टू जा सिक्स माइनस फोर वन जा फोर माइनस जे टू टू जा फोर माइनस फोर वन जा फोर प्लस के टू वन जा टू माइनस थ्री वन जा थ्री। इसको हल करके आपको मिलेगा टू आई, ये जीरो हो जाएगा तो इसको हम छोड़ देंगे और टू माइनस थ्री होगा माइनस का वन, तो टू आई माइनस के, राइट। अब हमें क्या करना है? अब हमें इसका परिमाण निकालना है।
तो इसका परिमाण होगा दो का वर्ग चार, जे है नहीं, के है माइनस वन, माइनस का वन, माइनस वन का वर्ग होगा प्लस वन, तो इसका परिमाण आएगा रूट पाँच के बराबर। तो अब हमें चाहिए था लंबवत मात्रक सदिश, तो आप क्या कहेंगे, लंबवत मात्रक सदिश क्या होगा, टू आई माइनस के, ये तो आया था इसका सदिश गुणनफल अपॉन इसका जो परिमाण आया था वो था रूट फाइव, तो इसको आप लिख सकते हैं two upon root five i minus one upon root five k. ये है लंबवत मात्रक सदिश का मान, ठीक है। यदि दो सदिश सदिश ए और बी इस प्रकार से हैं कि ए का परिमाण दो के बराबर है, बी का परिमाण तीन के बराबर है, ए और बी का जो अदिश गुणनफल है वो चार के बराबर है, तो यहाँ आपसे कहा है कि सदिश ए और सदिश बी के अंतर का परिमाण निकालना है। तो कैसे निकलेगा ये? आप जानते हैं, आपको थोड़ा सा याद आ रहा होगा, सदिश ए और बी के अंतर के परिमाण का जो वर्ग होता है उसको आप क्या लिख सकते हैं, a minus b, a minus b. ऐसा क्यों किया? आप जानते हैं किसी सदिश को उसी से गुणा करके हमें उसके परिमाण का वर्ग मिलता है। तो यहाँ पे किसी सदिश के परिमाण का वर्ग था तो मतलब उसी सदिश को उसी सदिश से हम गुणा कर सकते हैं। और कौन सा गुणा करना है? अदिश गुणनफल करना है, क्योंकि ए और बी जो है ये दोनों सदिश है और उनका अंतर भी तो एक सदिश ही होगा ना, इस वजह से हम ये सब कर पा रहे हैं, ठीक है इतनी बात। अब इन दोनों का जब आप अदिश गुणनफल करेंगे तो हम इसे लिख सकते हैं सदिश ए गुणा सदिश ए प्लस माइनस माइनस सदिश ए गुणा सदिश बी माइनस प्लस माइनस सदिश बी गुणा सदिश ए और ये हो जाएगा प्लस सदिश बी गुणा सदिश बी। अब आप जानते हैं सदिश ए को सदिश ए से करेंगे तो हम इसको सदिश ए के परिमाण का वर्ग लिख सकते हैं और इसको हम लिख सकते हैं minus two A dot B, ऐसा लिख सकते हैं, बी डॉट ए करो या ए डॉट बी करो, ऐसा ही आएगा। और ये हो जाएगा प्लस सदिश बी के परिमाण का वर्ग। अब आप ये देख रहे हैं कि इसका भी मान हमारे पास है, इसका भी मान हमारे पास है और इसका भी मान है। तो सदिश ए का परिमाण है हमारे पास दो, तो यहाँ हो जाएगा दो का वर्ग चार माइनस दो, ए और बी का गुणनफल हमें मिला है चार, तो यहाँ हम इसे गुणा कर देंगे चार के साथ, प्लस सदिश बी का परिमाण हमारे पास है तीन, तो यहाँ पे तीन का वर्ग हो जाएगा नौ। इसको आप लिखेंगे फोर माइनस फोर टू ज़ा एट प्लस नाइन, कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। तो इसका मतलब अभी हमारे पास किसका मान आया है, सदिश ए और सदिश बी के अंतर के परिमाण का वर्ग आया है पांच, और हमें चाहिए सदिश ए और बी के अंतर का परिमाण। तो इधर से स्क्वायर हटाएंगे तो हमें मिलेगा a माइनस बी का modulus equals to plus minus root five. बस यही तो चाहिए था हमें। सिंपल था क्वेश्चन। यहाँ पे मेन आपको कौन सा लॉजिक पता होना चाहिए था कि किसी सदिश को हम उसी सदिश के साथ गुणा कर दें तो वो उसके परिमाण के वर्ग के बराबर होता है, राइट। अगर आपको ये लॉजिक पता था तो आप इन क्वेश्चंस को बड़े ही आराम से कर लेंगे, राइट।